हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि रेडिमी नोट 13 प्रो फोन में आप लोग कैसे लगा सकते हो अगर आपके पास एक Redmi Note 13 Pro फोन है और इस फोन में जो है आपको एप लोक लगाना है अगर आपके फोन में बहुत सारे एप से और किसी किसी एप पर आप लोक लगाना चाहते हो जैसी कि WhatsApp को लोक करना है तो कैसे आप लोग अपने इस फोन में एप लोक लगा सकते होगा इस त चलिएगए इस वीडियो को स्टार्ट करते एफ लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो अपने इस एप लिस्ट को ओपेंड कर लेना है और यहाँ पर आपको एक एप्लिकेशन मिलेगा सेक्यूरिटी का तो इस सेक्यूरिटी के एप्लिकेशन को ओपेंड कर लिजे ओपन करने के बाद नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपको एक option मिले गएगा इस एप लोग का तो इस एप लोग पे क्लिक कर दीजे क्लिक करती टर्ण उन का option हैगा टर्ण उन पे क्लिक करेंगे और यहापर जो भी pattern या पासपोर्ट आप लगाना चाहते हो एप लोग पे इस तरीके से application आएगे तो इन सबको आपको unselect कर लिजे अगर select रहेगा तो यह सारे ही एप लोग हो जाएगे तो इन सबको unselect कीजे और use एप लोग पे क्लिक कर दीजे क्लिक करती है अपर आपको application देखने को मिलेगे कौन-कौन सा application आप लोग करना चाहते उसको ढून ल लोग हो जाएगा तो कुछ इस तरीकी से आप लोग अपने Redmi Note 13 pro phone में आप लोग एप लोग लगा सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोग को कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजे मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई